हाँ जी बच्चों, अभी पिछली वीडियो में हमने टू कॉलम कैश बुक का फॉर्मेट डिस्कस किया था, तो एक बार दोबारा से फॉर्मेट देख लीजिए और इस फॉर्मेट पर आधारित एक क्वेश्चन करेंगे। लेकिन उससे पहले कुछ एंट्रीज ऐसी होती हैं जिनका प्रभाव कैश और बैंक दोनों पर पड़ता है, तो उन एंट्रीज को देखते हैं। हाँ जी, हेडिंग डालेंगे कॉन्ट्रा एंट्री या प्रतिप्रविष्टि। क्या कहते हैं? कॉन्ट्रा एंट्री या प्रतिप्रविष्टि। अब इसको हमें समझना है कि कॉन्ट्रा एंट्री क्या होती है या प्रतिप्रविष्टि क्या होती है। ये वे एंट्रीज होती हैं जिनका कैश और बैंक दोनों पर एक साथ प्रभाव पड़ता है, यानी कि वे प्रविष्टि या वे एंट्रीज जिनका कैश और बैंक, कैश अकाउंट और बैंक अकाउंट दोनों पर एक साथ प्रभाव पड़ता है, वे प्रतिप्रविष्टि कहलाती हैं। क्या कहलाती हैं? प्रतिप्रविष्टि या कॉन्ट्रा एंट्रीज। अब जरा सोच के देखो कौन सी ये वो एंट्रीज हैं जिनका कि कैश और बैंक पर एकदम से प्रभाव पड़ता है, एक साथ प्रभाव पड़ता है। Number one, cash deposited into bank. Note कर लीजिएगा इसको, कैश डिपॉजिटेड इनटू बैंक। बच्चों जब आप बैंक में पैसा जमा कराते हो, जैसे ही आपने बैंक में पैसा जमा कराया तो कैश में से चला गया और बैंक में वो पैसा आ गया। एक बात ये समझने की है कि पैसा चाहे मेरे जेब में है चाहे मेरे बैंक में है तो हमारा ही, वो पैसा कहीं गया तो नहीं है। इसलिए इस तरह की एंट्री का वास्तव में हमारी एसेट्स पर तो कोई प्रभाव नहीं पड़ा। बस क्या हुआ, तराजू में हमारा कैश जो है वो कम हो गया और बैंक में जो हमारा पैसा है वो बढ़ गया। तो एक बैलेंस कम हो गया, दूसरा बैलेंस बढ़ गया, लेकिन टोटल हमारी जो एसेट्स हैं वो उतनी की उतनी रही। एक तरीके से क्या है, ये एक जेब में से निकाल के दूसरी जेब में डाल दिया। एक जेब का नाम कैश है और दूसरी जेब का नाम बैंक है। जैसे कि शर्ट की जेब में से निकाल के हमने अपने ट्राउजर की, पैंट की जेब में रख लिया। तो अगर कैश बैंक में पैसा डाल दिया तो इसे बोलते हैं प्रतिप्रविष्टि या contra entry. Cash deposited into bank, इसकी जर्नल एंट्री आपको आती है, जर्नल एंट्री कीजिएगा। Number two, cash withdrawn from bank. Second entry है कैश विड्रॉन फ्रॉम बैंक। अगर हम बैंक से पैसा निकालते हैं, सेम वही स्टोरी, बैंक में से पैसा निकला और हमारे पास कैश में आ गया, या फिर cash withdrawn from bank for office use. अगर ऑफिस यूज लिखा हो या ऑफिस यूज ना लिखा हो, दोनों का एक ही मतलब होता है, लेकिन पर्सनल यूज नहीं लिखा हुआ होना चाहिए, बस हमें ये याद रखना है। तो ये दो एंट्रीज हैं जिन्हें कि कॉन्ट्रा एंट्री के नाम से जाना जाता है, प्रतिप्रविष्टि के नाम से जाना जाता है, जिनका कि कैश और बैंक पर एक साथ प्रभाव पड़ता है। एक चीज जब बढ़ती है एक चीज कम हो जाती है, लेकिन हमारी एसेट्स पर इसका कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता है। एक जेब से दूसरी जेब में हमने पैसा डाल लिया, लेकिन हमारे पास तो वो पैसा पूरा का पूरा बरकरार है। अब इसको कैसे हम उसकी पोस्टिंग करते हैं, कैसे कैश बुक में दिखाते हैं, वो हम जब क्वेश्चन करेंगे तब हमें समझ में आएगा। अब आप निकाल लीजिए question number four, page number 153, एक सौ तिरपन नंबर पेज पर क्वेश्चन नंबर फोर निकाल लीजिए, जिसमें बैंक कॉलम कैश बुक लिखा हुआ है। उस क्वेश्चन को करते हैं।
ये फॉर्मेट बना लेंगे बच्चों, वही date particular L F cash bank, date particular L F cash bank. अपनी कॉपी को ऐसे लिटा के बना लीजिएगा, सीधे में अगर आप ना बना पा रहे हो तो, तो ऐसे कॉपी को लिटा कर भी बना सकते हैं रजिस्टर में। दिक्कत आ रही हो तो दो पेजेस को एक साथ लेकर भी बना सकते हैं। ओके, पहले वीडियो को पॉज करके फॉर्मेट बना लीजिए, फिर क्वेश्चन डिस्कस करते हैं one by one. I hope आपने वीडियो को पॉज करके बना लिया है। चलिए आगे देखते हैं। सबसे पहला फर्स्ट पॉइंट क्या है, दिसंबर का क्वेश्चन है ये। एक दिसंबर को स्टार्टेड बिजनेस विद कैश। मैंने बताया था इसकी शुरुआत या तो टू बैलेंस ब्रॉट डाउन से होगी या फिर टू कैपिटल से। टू बैलेंस ब्रॉट डाउन से कब होगी? जब बैलेंस पहले से दे रखा होगा, लाइक कैश इन हैंड लिखा हो, कैश एट बैंक लिखा हुआ हो, बैलेंस लिखा हो। लेकिन अगर स्टार्टेड बिजनेस वर्ड लिख दिया है तो cash account debit to capital account, हमें जर्नल एंट्री पता ही है, तो उसकी पोस्टिंग टू कैपिटल अकाउंट। कितना कैश लेकर आ रहा है? अस्सी हजार, क्योंकि वो कैश ला रहा है इसलिए हमने लिख देना है कैश कॉलम में। हमारी फर्स्ट ट्रांजेक्शन कंप्लीट हो गई। सेकेंड ट्रांजेक्शन देखिए, चार दिसंबर की, deposited into bank. What deposited into bank? क्या डिपॉजिट कराया बैंक में? डेफिनेटली क्या डिपॉजिट कराने गए होंगे बैंक में? कैश। तो यानी कि कैश हमारे पास से चला गया और बैंक में वो पैसा आ गया। वो एंट्री जिसका कैश और बैंक दोनों पर एक साथ प्रभाव पड़ता है उस एंट्री को कॉन्ट्रा एंट्री कहते हैं, प्रति प्रविष्टि कहते हैं। लो जी, आ गई हमारी प्रति प्रविष्टि। Cash deposited into bank, bank में पैसा आया। एक काम तो ये कर लीजिए, जब भी कैश बुक बनाए यहाँ पर लिखो रिसिप्ट और यहाँ पर लिखो पेमेंट। तो जहाँ पैसा आएगा उसके रिसिप्ट साइड में और जहाँ से पैसा जाएगा उसकी पेमेंट साइड में। क्वेश्चन है कैश डिपॉजिटेड इनटू बैंक, यानी कि बैंक में पैसा आया, तो बैंक में ले आओ पैसा। कितना पैसा आ रहा है? पचास हजार। तो बैंक में पैसा आ गया फिफ्टी थाउजेंड। पहले हमेशा अमाउंट लिखो, तो बैंक के रिसिप्ट साइड में लिख दिया। पहले अमाउंट लिखना है, हमेशा याद रखना है। बैंक में पैसा आया और कैश हमारे पास से चला गया, तो कैश को भेज दो। बैंक में पैसा आ गया, कैश हमारे पास से चला गया। अब देखो, हमने लेजर पोस्टिंग में सीखा है कि उस अकाउंट में कभी भी उस अकाउंट का नाम नहीं आता। ये क्या है? बैंक। तो बैंक है तो यहाँ पर आ जाएगा टू कैश और चार तारीख, और यहाँ पर कैश है, कैश में है तो यहाँ पर क्या आना चाहिए? बाय बैंक। ये बिल्कुल लेजर पोस्टिंग है। अगर आपको इसकी जनरल एंट्री आती हो cash deposited into bank, so bank account debit to cash account होता है, वही पोस्टिंग हमने यहाँ पर करी है, टू कैश बाय बैंक। लेकिन पहले हमेशा अमाउंट लिखो। डिपॉजिटेड इनटू बैंक है तो बैंक में जमा हो रहा है, इसलिए बैंक में पैसा आ गया, बैंक के रिसिप्ट साइड में, कैश की पेमेंट साइड में। अब वो एंट्री जिसका दोनों जगह समान एक साथ प्रभाव पड़ता हो, ऐसी एंट्री को बोलते हैं कॉन्ट्रा एंट्री और इसकी पहचान करने के लिए हम एल एफ वाले कॉलम में लगा देते हैं सी दोनों तरफ, और सी का मतलब कॉन्ट्रा एंट्री। ये चार तारीख वाली हमारी एंट्री कंप्लीट हो गई। अगली एंट्री देखते हैं अगले पेज पर। दस तारीख की हमारी एंट्री है। दस तारीख की एंट्री है रिसीव्ड कैश फ्रॉम राहुल। बहुत सिंपल है, received cash from Rahul, received received receipt side में किससे रिसीव कर रहे हैं? राहुल से। क्या रिसीव कर रहे हैं? कैश रिसीव कर रहे हैं, इसलिए कौन से कॉलम में लिखोगे? कैश के कॉलम में लिखोगे। और कितना कैश रिसीव कर रहे हो आप राहुल से? एक हजार। तो ये वन थाउजेंड हमने यहाँ पर लिख दिया। और ये कौन सी तारीख की कहानी है? दस दिसंबर की। तो दस दिसंबर को हमने लिख दिया कि हमने राहुल से एक हज़ार कैश रिसीव किया। कुछ नया नहीं है, सिंपल कैश बुक में हमने किया था ऐसा। पंद्रह तारीख को bought goods for cash, bought goods या purchased goods, purchased purchased payment, payment कर रहे हैं, गुड्स खरीद रहे हैं, बाय क्या लिखूं यहाँ पर? बाय परचेजेज अकाउंट। और अमाउंट कितना आएगा? आठ हजार। और डेट क्या होगी? पंद्रह दिसंबर। तो परचेज गुड्स या बॉट गुड्स एक ही बात है। बाईसवां पॉइंट देखिए, bought goods by cheque, bought या purchase, purchase purchased payment, payment side पर गुड्स खरीद रहे हैं, बाय परचेजेस, कितने की गुड्स खरीद रहे हैं? टेन थाउजेंड की। अब क्योंकि चेक से पेमेंट कर रहे हैं तो चेक मतलब बैंक वाला column, so by purchases ten thousand. और डेट क्या है? बाईस दिसंबर। तो बाईस दिसंबर तक हमारी ट्रांजैक्शन कंप्लीट हो गई। पच्चीस तारीख की ट्रांजैक्शन देखिए, paid to Shyam by cash, paid paid payment, तो पेमेंट साइड में, और वो भी कैश से पेमेंट कर रहे हैं, क्या लिखूं? बाय श्याम। और क्योंकि कैश पे कर रहे हैं तो कौन से कॉलम में? कैश कॉलम में। बीस हजार हमने कैश कॉलम में लिख दिया बाय श्याम। डेट है हमारी तीस तारीख, सॉरी पच्चीस दिसंबर, पच्चीस दिसंबर को कर दिया। अब तीस तारीख को drew from bank for office use, drew from bank या विड्रॉन फ्रॉम बैंक या cash withdrawn from bank for office use, bank से कैश निकाला, कौन सी एंट्री है? कॉन्ट्रा एंट्री। बैंक से निकाला, बैंक से निकाल दो, बैंक से निकालेंगे, बैंक से निकाल दिया और कैश में वो घूम के पैसा आ गया, कैश में लेके आ जाओ। बैंक से निकल गया, कैश में आ गया, कैश के रिसिप्ट साइड में। अब बैंक है तो बैंक में बैंक का नाम नहीं हो सकता, क्या नाम होगा? बाय कैश। और इधर कैश में है तो कैश में कैश का नाम नहीं हो सकता, क्या होगा? टू बैंक अकाउंट। कौन सी तारीख को? तीस तारीख को। दोनों तरफ तीस दिसंबर हमने लिख देना है। और वो एंट्री जो दोनों तरफ समान प्रभाव डालती है उसे बोलते हैं कॉन्ट्रा एंट्री, और कॉन्ट्रा एंट्री के लिए हमने लगाया सी। आगे देखते हैं, इकतीस तारीख, बहुत आसान है। Rent paid by cheque, rent paid paid payment, एक बात तो पता चल गई, रेंट पे कर रहे हैं तो पेमेंट साइड में लिखा, कैसे पे कर रहे हैं, चेक से, इसलिए बैंक कॉलम में एक हज़ार है, सॉरी बैंक कॉलम में एक हज़ार रुपये। अगर कैश में पे कर रहे होते तो कैश में आ जाता वो। हमारी ट्रांजैक्शन हो गई कंप्लीट। अब करना है इसका टोटल, कैसे करेंगे, दो दो लाइनें छोड़ के लाइन खींच दो और दोनों तरफ का टोटल करो। इधर का टोटल करो, हमेशा सबसे पहले कैश का टोटल किया करो, तिरासी हजार, इसी तिरासी हजार को यहाँ लिखा और इस तिरासी हजार में से ये सारा घटा दिया, आया पाँच हजार। ये पाँच हजार क्या है, बाय बैलेंस कैरिड डाउन, कौन सी तारीख को, इकतीस दिसंबर को। बैंक कॉलम का टोटल कीजिए, हमेशा देखना होता है किधर का टोटल ज़्यादा है बैंक में, डेफिनेटली इधर का ही ज़्यादा दिख रहा है, पचास हजार, इसी टोटल को यहाँ लिखा पचास हजार और इसमें से इस सारे को घटा दो, कितना आ गया, थर्टी सेवन थाउजेंड। इसका मतलब महीने के अंत में कैश मौजूद है पाँच हजार और बैंक में पैसे पड़े हुए हैं थर्टी सेवन थाउजेंड। ये हमारा two column cash book complete हो गया। अगली वीडियो में भी अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, इसे कंप्लीट कर लीजिए।